गुडुविनिंग दोस्तों मेरा यूट्यूब चैनल वोई टू सक्सस में आपको दुबारा मैं हर्दिक स्वागत करता हूँ जैसे कि मैंने मेरा जो पहलत वीडियोज बगरा में आप लोग को बताया था कि मैं रोटीन में जो आपका चाहिता टपिक से या जो जरुतमन टपिक से वो मैं लगातर आप लोग के सामने रखूंगा मैंने जो मेरा पिछले वीडियो में हमारा जो नंबर सिस्टम के बारी में तोटल नंबर सिस्टम के बारी में मैंने जानकरी आपनों को दिया था आज की जो मेरा टपिक है वो है ट्राइंगल स्कुल पर है इस टॉपिक में हम सबसे पहले हम सबसे पहले इसमें ट्रेंगल क्या होता है वो जानने की कोशिश करेंगे हम सबसे पहले क्या जानने की कोशिश करेंगे ट्रेंगल क्या होता है यह देखें ट्रेंगल ठीक है सबसे पहले हम ट्रेंगल जानेंगे उसके बाद टाइप सब ट्रेंगल क्या होता है उसके बारे में हम जानेंगे उसके बाद what are the difference between the triangles ये third step में कि हम इसको differentiate करेंगे सबसे पहले क्या जानेंगे हम first देखिए what is the triangles next में how many types of triangles और third में जो question हमारा रहेगा what are the difference between the triangles ये देखिए what are the difference between the triangles चलिए सबसे पहले हम triangle को define करते हैं सबसे पहले हम triangle क्या करते हैं triangle को define करेंगे ठीक है ये देखिए देखिए जो triangle को मैंने कुछ चीशतर define किया ये देखिए जो triangle की definition है definition किया रहा है a polygon with three sides and three vertices called triangle triangle क्या है वर्टिज ट्रेंगल ये ट्रेंगल ये ट्रेंगल ये पोलीगन ये ट्रेंगल ये पोलीगन ये देखिए definition जो है ये है definition आप लोग की सामने है ये है definition ये पोलीगन ये पोलीगन विद three sides and three vertices called triangle तो इसके मैं थोड़ा हिंदी में आपको समझाता हूं सबसे पहले triangle होने के लिए के जोरू है वो एक पोलीगन होगा सबसे पहले क्या होगा वो एक पोलीगन होगा जिसमें three sides होंगे अब व chlorine मतलब तीन जो है उसमें edges होंगे और three vertices तीन कोणा होगा तबी जाके उसी पोलीगन को हम एक triangle के पाएंगे triangle एक वो पोलीगन है जिसमें three sides होंगे और three vertices तीन कोणा होंगे तबी जाके हम उसको triangle पोल पाएंगे शायद आप लोग की मन में यह जो वार्ड एक पॉलिगन देखिए यह वार्ड जो पॉलिगन है यह पॉलिगन जो एक वार्ड है मैं आशा करता हूँ आपको कुछ कन्फूजन में डाल दोगा आप लोग सोतरे होंगे कि जब ट्रेंगल का डेफिनेशन में जो पॉलिगन आगया है यह क्या चीजे तो यह पॉलिगन को समझाने के लिए मैं आपको मेरा नेक्स्ट पेज में लेके चलता हूँ ठीक है देखिए पॉलिगन पहले क्या है पॉलिगन ठीक है ओके पॉलिगन क पोलिगन क्या है एक क्लोजट फिगर है having minimum 3 sides minimum 3 sides है ना पोलिगन हीजे closed figure having at least 3 sides उसमें 3 sides होगे और और closed figure होगा पोलिगन में क्या होगा 3 sides होगा और एक closed figure होगा क्योंकि यह दो साइड में पोलिगन नहीं बन पाएंगे जैसे दो साइड में आपको दिखाता हूँ यहां पर एक कोणा भी बन रहा है यहां पर एक कोणा भी बन रहा है यहां पर एक कोणा भी बन रहा है बट यह एक पोलिगोन नहीं है यह पोलिगोन इस तरह कि अगर मैं थ्री साइड से एक बनाता हूं यह इसमें कितने साइड है एक साइड है, दो साइड है, तीन साइड है, बट यह polygon नहीं है, क्यों polygon नहीं है, क्योंकि यह close नहीं है, यह open है, देखिए, यह जो है, इसका जो वह है, यह open है, किस तरह यह close नहीं है, तो polygon होने के लिए क्या चाहिए, polygon होने के लिए क्या चाहिए at least उसमें three sides चाहिए और दुसरी जो सबसे बड़ी चीज है वो closed होना चाहिए देखिए three sides हो गया एक side, दो side three side और closed भी यह देखिए यहाँ पे कोई घुषने की कही रास्ता है नहीं है इस तरह देखिए चाहिए इस तरह भी देख सकते हो ठीक है इसमें कोई रास्ता नहीं है यह भी देखिए यह more than three sides भी हो सकता है जैसे यह four side है one side, two side, three side, four side भी है ठीक है ना तो जो polygon होगा वो not less than three sides not less than three sides होगा और एक closed figure होगा यह तीन से ज्यादा side हो सकते है बट तीन से जो side इसका कम नहीं होगा और यह इसमें सबसे जो बड़ी चीज क्या है यह closed figure होना अनिवारी है ठीक है तब ही जाके उस figure को हम एक polygon कहेंगे ठीक है और उमीद करता हूँ आपको polygon जो है समझ आ गया होगा ठीक है अब फिर हम triangle की तरफ चलते हैं triangle को समझाने के लिए ठीक है तो triangle का definition था इस तरह था एप उलिगोन विद थ्री साइड़ जिसमें तीन साइड होंगे और थ्री वर्टिसेस होंगे उसको हम क्या कहेंगे triangle कहेंगे अब उसको हम क्या कहेंगे triangle कहेंगे ठीक है अच्छा देखिए यहाँ पर मैं छोटा सा एक चित्र करके आपको समझाता हूँ देखिए यह देखिए यह जो है एक triangle है इसमें कितने side है एक side है दो side है यह तीसरे एक side है तीन side है ठीक है तीन थ्री भर्टिसेस भी है इसमें तो इसको हम क्या कह सकते है इसको हम क्या कह सकते है यह एक triangle है सबसे पहले यह एक polygon है यह जो triangle एक polygon है दूसरा क्या है इसमें तीन side है यह देखिए तीन side है ठीक है और तीन कुणा भी है 3 vertices भी है, so that we can say this figure is a triangle, तो हम क्या बोल सकते हैं, यह का triangle है, ओके, अभी, हमारा जो, जो next question था, how many types of triangles, पहले हमने clear क्या कर दिया, what is triangle, ठीके, ओके, अभी क्या देखेंगे, जो हमारा second question है, how many types of triangles, ठीके, यह जो type को समझाने के लिए, मैं थोड़ा सा आपको हमारा next page में लेकर आपको, इस page में आज़री, ठीके, आचा देखिए, ट्रेंगल्स जो है, on the basis of, on the basis of side, on the basis of side, उसका side को बैस करके, ट्रेंगल्स को तीन भागों में बाटा गया है, और by the side, यह देखिए, यह है, by the side, यह देखिए, by the side, ठीके, यह देखिए, by the side, मतलब side को बैस करके, हम किसी भी ट्रेंगल्स को तीन भागों में बाटा है, कैसे बाटा है, किस तरों बाटा है, सबसे पहला देखिए, यह एक ट्रेंगल है, आपके सामने देखिए, यह एक ट्रेंगल है, आचा, यह जो ट्रेंगल को, यह जो ट्रेंगल में देखिए, इसमें तीन साइड जो है, यह देखिए, यह जो है, तीन साइड एक ट्रेंगल है, ठीक है, इसमें तीन साइड जो है, same है equal है तिनो side जो है equal है तो इस तरह की जो triangle को क्या कहते है यह देखिए इसको equilateral triangle कहते है कौन से triangle कहते है equilateral triangle जिसका तिनो जिस triangle का three sides equal to each other तो उसको हम equilateral triangle ठीक है equi मतलब equal lateral मतलब sides मतलब जिस triangle का three sides जो है equal to each other that is equilateral triangle अभी next चलते है थोड़ा सा इसका मैं उपन जाता हूँ ठीक है अभी देखिए तो इसका next जो है यह जो triangle है अभी इस triangle की बात करेंगे देखिए यह जो triangle है यह देखिए यह जो हमारा दूसरा triangle है यह ट्रेंगल है इसमें है यह दो side same है यह देखिए यह side और यह side same है यह दोनो side same है देखिए यह दोनो side जो है same है बट यह दोनों के साथ यह बाला जो side है यह बाला जो side देखिए यह बाला जो side है same नहीं है ठीक है तो जिस triangle में दो side जो है equality each other होता रहे और third side ये दोनों के साथ same नहीं होता है, third side जो है unequal होता है, ठीके, जिस strangle में दो side same होते हैं, इसको isocell strangles कहते हैं, इसको थोड़ा मैं बढ़ा करता हूँ, ताकि आपको समगने में क्या होगा, थोड़ा सा आसान होगा, ये देखे, थोड़ा सा इसक ठीक है, इसको क्या कहते हैं, isocells strangles, जिन में देखिए, ओके, next जो है, next जो triangle है, ये देखिए, ये एक triangle है, ये देखिए, ये एक triangle है, ये देखिए, ये एक triangle है, ये बला, ये बला एक triangle है, ठीक है, ये triangle में क्या देखिए, ये एक side है, ये दुसरा side है, ये जो है, तीसरा side है, देखिए, इसमें जो तीनो side कोई किसी के साथ सेम नहीं है, जो तीनो side का अगर length जो देखेंगे, ये एक side है, ये एक side है, और ये एक side है, ठीक है, ये तीनो side जो है जो triangle में तीनो side कोई किसी के साथ same नहीं होता है unequal होते हैं तो उसको हम scale and triangle कहते हैं कौन से triangle कहते हैं? scale and triangle ये जो तीन triangle होगे अभी ये जो तीनो triangle होगे जैसे की I'm the best of sides उसका side को best करके किसी भी एक triangle का side को किसको best किया हमने? उसका side को best किया कौन किसको पैस के है, side को पैस करके, क्या क्या मिला, एक ते equilateral triangle मिला, next जो है देखिए, यह जो है, isocells triangles मिला, और थाड में यह देखिए, थाड में जो मिला, वो है, यह देखिए, वो है skeleton triangle, तो equilateral triangle, वो triangle होता है, equilateral triangle is the triangle in which three sides are equal to each other, ठीक है, ऐसे ही जो second में, जो isocells triangle होता है, isocells triangle is the triangle in which two sides are equal to each other, and the third side is not equal to first both sides, जो पहला बाला, जो दो side उसका, जो same होते हैं, equal होते हैं, इनके साथ ही same नहीं होता है, same length में नहीं होता है, अब ही third में, जो skeleton triangle जो है, skeleton triangle is the triangle in which none of the sides, none of the sides are equal, इसमें कोई भी sides, जो है, इसका कोई भी side, जो है, किसी के साथ same नहीं है, ठीक है, तो इससे हमको पता लगा कि, on the basis of by their side, on the basis of, अगर हम उसका side को base करके, जो triangle को तीन भागों में बाटा गया है, सबसे पहला भाग जो है, equilateral triangle है, दूसरा है, isocells triangle है, और तीसरा जो है, skeleton triangle है, अभी next जो है, हम देखते हैं, by the angles, कोणा को base करके, triangle को कितना भागों में बाटा गया है, अभी देखते हैं, कोणा को, जो है, angles को, जैसे कि यह देखो, by the, by the angles, यह देखिए, by the angles, मतलब कोण को base करके, triangle को तीन भागों में बाटा जाता है, एक होता है, acute angles, जो होते हैं, तीन प्रकार का angles होते हैं, जैसे कि, एक होता है, acute angle, दूसरा होता है, right angle, तीसरा होता है, obtuse angle, इस चीज़ को थोड़ा define करने के लिए, मैं आप लोगों को, मेरा blank page में लेके चलता हूँ, ठीक है सबसे पहले, acute angle, angle को समझने से, जो angle है, angle को तीन भागों में बाटा गया है, सबसे पहले यह हो गया, angles, देखिए, angles, ठीक है, angles में जो सबसे पहला जो है, यह क्या कहते है, acute angle, क्या कहते है, acute, acute angle, यह acute angle, यह acute angle, यह क्या होता है, acute angle, देखिए, जो एंगल यह जो एंगल क्या होता है less than 90 degree होता है कितना होता है less than 90 degree इसका जो एंगल का जो measurement होता है जो नाप होता है वो 90 degree से कम होता है तबी उसी एंगल को हम क्या कहेंगे यह है acute angle क्या कहेंगे acute angle जो next होता है हमारा यह होता है right angle right angle ये क्या होता है? ये राइट एंगना होता है 90 यह बिल्कुल एकदम नापना जो एंगनnya का मेजर मेंट अगर नापेंगे 90 रिagना है। smiles वो और है क्ये राइट एंगल है। ठीक है। अभी जो थाड जो थार जो category angles का वह है obtuse, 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 obtuse angle, क्या है, obtuse angle है, ठीक है, जो obtuse angle होता है, वो होता है, greater than 90 degree, या more than 90 degree होता है, तो, angles को जब categorize करते हैं, तो हमको angles जो है, तीन category में मिलते हैं, एक तो acute angle होता है, दुसरा right angle होता है, तीसरा जो obtuse angle होता है, तो obtuse angle, obtuse angle is the angle which is less than 90 degree, which is less than 90 degree, right angle is the angle which is equal to 90 degree, जो की बिलकुल बराबर 90 degree होता है, and the third one जो है, वो है obtuse angle, जो की greater than 90 degree या more than 90 degrees होता है, उसको हम obtuse angle कहते हैं, ठीक है, इसको, इसलिए मैंने आप लोग को समझाया, जैसे किसी भी triangle को, हम on the basis of angles, जब हम उसको classify करते हैं, उसका बरगी करन करते हैं, तब उसका नाम कुछ इस तरह आएगा, acute angle, triangle, right angle, triangle, obtuse angle, triangle, तो इसलिए मैंने ये angle के बारी में आप लोग को थोड़ा explain किया, चलिए, अभी फिर मैं दुबारा उसी page में ले चलता हूँ, ताकि on the basis of angles, how, how can triangles are classified in three categories, ठीक है, वो चीज मैं आपको दिखाने के लिए, मैं दुबारा वो मेरा previous page में ले के चलता हूँ, ठीक है, देखिए, ये देखिए, जो by angles, angles में मैंने जैसे की बताया, ये एक triangle है, देखिए, ये एक triangle है, है ना, अच्छा, इसमें, जितने भी ये दखिए angle, ये जितने भी angle है, ये सारे less than 90 degree है, ये क्या है, less than 90 degree, कितना है, ये less than 90 degree है, किसी भी कुणा जो है, 90 degree से ज़्यादा नहीं है, तो मैंने अभी समझाया था, जो angle, 90 degree से जो angle कम है, जिसका measurement 90 degree से कम है, वो acute angle कहा जाता है, क्या कहा जाता है, acute angle, तो इसलिए, देखिए, यहाँ पर जो triangle है, ये जो triangle है, इसमें तीनो को तीनो कोणा जो है, less than 90 degree है, that means, इसके अंदर जितने भी कोणा है, भर्टिसे से, ये less than 90 degree, इसका measurement है, मतलब 90 degree से कम है, so that, this type of triangle is known as acute triangle, this type of triangle is called acute triangle, इस तरह की जो triangles होते हैं, उनका हम acute triangle कहेंगे, ठीक है, अभी चलते हैं हमारा next category में, ठीक है, अभी देखिए, जैसे angle को मैंने फिर दुबार आपको repeat कर रहा हूं सीच को, या या दिला रहा हूं, जो हमने क्या पड़ा था, जो angle का measurement, बिल्कुल बराबर जो 90 degree है, जो angle का measurement equal to 90 degree होता है, उसका हम right angle कहते हैं, क्या कहते हैं, right angle, अभी यहाँ पर देखिए, ये एक triangle है, ये कौन सी है, एक triangle है, देखिए, इसको थोड़ा अलग कलर में करता हूं, ताकि ये आपको समझने में धुला आसा नहीं होगा, ये देखिए, ये जो triangle है, इसका जो ये बाला जो कोणा है, ये बाला कोणा, देखिए, ये 90 degree है, कितना है, ये बिल्कुल 90 degree है, equal to 90 degree, इसको अगर, हम इस कोणा को अगर measurement करेंगे, ये बिल्कुल 90 degree मिलेगा, तो ये जो triangle को हम बोलेंगे right angle, right angle triangle, right angle triangle, right triangle भी कह सकते हैं, या right angle triangle भी कह सकते हैं, क्योंकि इसका जो एक कोणा है, ये बाला जो कोणा है, ये equal to 90 degree है, ठीक है, तो right angle triangle का definition ये है, जिस triangle में, एक कोणा जो है, एक कोणा का जो measurement है, 90 degree होगा, तो उसी प्रकार का जो triangle को हम right angle, triangle ये right triangle भी कह सकते हैं, ये देखिए, right triangle भी कह सकते हैं, ये right angle, triangle भी कह सकते हैं, अभी चलते हैं हमारा next category में, sorry, उसी category में, next type में, आच्छा, ये देखिए, इसको मैं एक दूसरे color में आपको दिखाता हूँ, यह देखिए यह भी एक ट्रेंगल है यह भी एक यह देखिए यह भी एक ट्रेंगल है ठीक है देखिए इसमें यह जो ट्रेंगल में एक कोणा देखिए यह बाली जो कोणा को देखिए यह बाली जो कोणा है यह 90 डिग्री से ज्यादा है ठीक है यह बाले जो कुणा है यह क्या है greater than 90 degree है यह आपके लिखा गया है greater than 90 degree है तो जैसे कि थोड़ी दर पहले मैंने बताया था जो angle को तीन भागों में बाटा गया है जो 90 degree से कम है जिसका measurement वो angle को हम acute angle कहते हैं जो बिल्कुल 90 degree होता है उसको right angle कहते हैं और जो 90 degree से ज्यादा होता है more than 90 degree या greater than 90 degree जिसका measurement होता है उसको हम obtuse angle कहते हैं तो वो जो definition को obtuse angle का definition को ध्यान में रखते हूँ यहाँ पर अगर देखा जाए इस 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 ट्रेंगल की खेतर में अगर देखा जाए यह बाली जो कोणा है एक angle है जो की greater than 90 degree है that means यह जो angle है इसमें यह obtuse angle तो जिस ट्रेंगल में एक कोणा जो है one angle जो है obtuse angle होगा अगर किसी ट्रेंगल में एक कोणा अगर उसका obtuse angle होता है तो हम उसको obtuse ट्रेंगल कहेंगे कौण सा ट्रेंगल कहेंगे obtuse triangle कहेंगे ठीक है अभी तक clear हो गया होगा तो थोड़ा सा मैं इसको दुबारा दो रहता हूं on the basis of sides पहले हमने ट्रेंगल का definition हमने जो है clear किया उसके बाद हमने types of जो ट्रेंगल है उसको भी मैंने यहां पर आप लोगों को दिखाया ठीक है यहां पर देखिए जो है मैंने जो ट्रेंगल का जो प्रकार को मैंने यहां पर देखाया on the basis of sides और on the basis of angle उसको भी मैंने यहां पर आपको समझाया ठीक है उसको थोड़ा दुबारा द्वारा देता हूं जो side को best करके triangle का triangle को triangle का जो प्रकार है वो इस प्रकार है कॉंची है सबसे पहले अगर किसी triangle का तीनो side से अगर से में all sides are equal to each other अगर three sides are equal to each other that means that triangle is known as the equilateral triangle EQ मतलब equal, lateral मतलब side, three sides अगर equal है उसको equilateral triangle कहेंगे अच्छा जो triangle में, जो triangle में दो sides same होंगे तीसरा side जो पहला दोनो side के साथ बराबर नहीं होगा मतलब हम सिदह सिदह यह बोल सकते हैं जो triangle में cable मात्र दो sides जो है same होंगे उसको हम isocells triangles कहेंगे कौंसे triangle कहेंगे isocells triangles तीसरा चीज जो triangle में किसी भी side कोई भी side किसी के साथ same नहीं है none of the sides are equal to each other उसको हम scale and triangle कहेंगे scale and triangle is the triangle in which none of the sides are equal to each other इसमें कोई side जो है किसी के साथ same नहीं होगा तभी जाके हम उसको scale and triangle कहेंगे यह देखिए तो side की साथ से यह 3 प्रकार होगे अभी angle की साथ से क्या क्या हुआ सबसे पहले यह देखिए angle की साथ से जैसे acute acute triangle acute triangle means जो triangle में तीनो कोणा 90 degree से कम होगे तीनो कोणा जो क्या होगे 90 degree से कम होगे वह यह देखिए triangle इसका तीनो जो कोणा है यह यह वाली कोणा है और यह वाली कोणा है यह कोई कोई भी जो है 90 degree से जादा नहीं है 90 degree से कम है that means यह acute angle triangle और दूसरा जो कोण सा हो गया जिस triangle में एक कोणा 90 degree 90 degree होता है उसको हम right angled triangle कहते हैं या right triangle भी कह सकते हैं या right angled triangle भी कह सकते हैं ठीक है ओके यह देखिए जो next है जिस triangle में एक कोणा obtuse triangle है मतलब greater than 90 degree होगा उसका measurement या उसको more than 90 degree भी कह सकते हैं तो वो triangle को obtuse triangle कहते हैं क्या कहते जो हमारे equilateral अभी क्या करेंगे जो side based पे जिसको हम equilateral triangle कहते हैं उसके बारी में और थोड़ा कुछ details मैं आपको जन करी देता हूं तो उसके लिए मैं आपको मेरा blank page में लेके चलता हूं देखिए यह देखिए एक triangle है एक triangle है ठीक है यह देखिए triangle को अगर हम nominate करते हैं तो A B C कर देते हैं ठीक है माल लेते हैं उसका AB जो है 5 cm है और उसका AC जो है यह वाला यह वाला जो यह भी 5 cm है और B C यह जो है यह भी 5 cm है तो क्या आप कह सकते हैं किस टाइब का triangle है तो इसको पक्का आप क्या कहेंगे equilateral triangle मतलब इसका three sides are equal है ना देखिए इसके साथ यह same है यह भी same है three sides are equal to each other क्योंकि तीनों का length जो same है तो उसी सबसे definition के सबसे decision equilateral triangle अगर कोई triangle equilateral होता है कोई भी triangle equilateral होता है उसका जो तीनों कोणा जो है वह भी पराबर होंगे जो equilateral triangle है कोई भी triangle अगर equilateral होता है उसका three vertices जो है equal to each other होंगे equal to each other that means हर एक का measurement 60 degree होगा हर एक का measurement है 60 degree होगा तीनों कोणा same है आप बोलोगे 60 degree कहां साया आपको कैसे पता जला 60 degree क्योंकि हम यह जानते हैं जो एक triangle का तीनों कोणा को जोडते हैं तीनों कोणा का measurement को अगर मिलाते हैं वो कितना degree होगा 180 degree कितना होगा एक triangle का जो तीनों कोणा का measurement है अगर हम जोड देते हैं वो कितना होता है 180 degree ठीक है अगर 180 ये तीनो कोणा को ये वाला कोणा ये वाला कोणा ये वाला कोणा ये वाला कोणा तीनो को मिला कि अगर 180 डिगरी होता है और ये तीनो कोणा से में तो हरे कोणा कितना होगा हम उसको divided by 3 कर सकते हैं 3 कर देंगे, तो 3 कर देंगे, तो कितना मिलेगा? 180 by 3 degree is equal to, 3 is equal to 60 degree, मतलब इसका हर एक पोणा 60 degree के साथ बराबर होता है, ठीक है? यह है हमारा equilateral triangle का details, ठीक है? ओके, next अभी, मैं थोड़ा ISOCELLS की बारी में पर समझाता हूँ यह देखिए, ISOCELLS over triangle होता है, जिनका two sides same होते हैं, देखिए यह देखिए यह का triangle है इसका मालो यह होता है, 5 cm इसको माल लेते हैं यह 5 cm इसको ऐसे हम नाम कराण करते हैं A, B, C करके और यह है 6 cm तो यह अगर 5 cm है और यह भी 5 cm है ठीक है? तो मतलब यह जो side इसके साथ equal है जो ISOCELLS triangle की definition की साब से जिस triangle का two sides equal to each other होते हैं दो side जो है same होते हैं, उसको हम ISOCELLS triangles कहते हैं तो ISOCELLS triangles में जब दो side same होंगे तो दोनो side का सामने बाला जो कोना है इसका सामने बाला यह देखिए यह जो side है, इसका सामने बाला कोना है और यह जो side है इसका सामने बाला कोना है ठीक है? angles जो है अगर किसी triangle का दो side same होंगे तो दोनो side का जो opposite angle होंगे उसके सामने जो angle होंगे उनका measurement भी same होगा इसका अर्थी यह है अगर ये बाला अगर 60 degree होता है शरी ये बाला अगर मान लेते हैं 65 degree होता है ये बाला जो एंगल ये बाला एंगल अगर 65 degree होगा तो इसका मतलब जो ये बाला एंगल है ये बाला जो एंगल है ये भी कितना होगा 65 degree होगा ठीक है मैं इसको थोड़ा और क्लियर करता हूँ आपको देखिए यह आईसोसल ट्रेंगल से ठीक है मान लो यह यह जो है इसके साथ सेम है इसको मान लेते हैं ठीक है आईसोसल ट्रेंगल से यह इसके साथ सेम है तो इसका सामने बाला कुना यह है इसका सामने बाला कुणा है अगर मानलो ये बाला कुणा का measurement अगर 30 degree होता है तो ये बाला कुणा का measurement कितना होगा ये भी 30 degree होगा ठीक है ये है आईसोसल ट्रेंगल से जिसका two sides same है और तिसरे जो है next जो है अभी मैं scale and triangle के बारी में कुछ details देता हूँ scale and triangle क्या होता है उसका कोई भी side किसके साथ same नहीं होता कोई भी side किसी के साथ same नहीं होता जैसे ये ए ठीक है ये हो गया B ये हो गया C देखिए ये अगर मान लेते हैं ये अगर 7 cm है ये अगर 7 cm होता है ये 6 cm और ये होगा 4 cm मान लेते हैं एजीम करते हैं तो देखिए ये 7 cm ये side होगया 6 cm और ये side होगया 4 cm that means this triangle is a skeleton triangle क्योंकि इसका कोई भी side किसी के साथ same नहीं है तो जिस्ट एंगल का कोई भी side किसी के साथ equal नहीं है तो उसका कोई भी एंगल जो है कोई भी जो एंगल जो है किसी के साथ बराबर नहीं होगा किसी भी जो एंगल किसी के साथ बराबर नहीं होगा किसी भी जो एंगल का measurement किसी दूसरे से बिल्कुल अलग होगा मतलब अगर अगर इसके none of the sides if in case of skeleton triangles none of the angles are equal none of the angles are equal क्योंकि इसका कोई भी side जो है किसी के साथ same नहीं है ठीक है तो इसके साथ मेरा जो ट्रेंगल की जो चेप्टर है यहीं पर क्लोज होता है टपी नेक्स्ट मेरा जो वीडियो रहेगा तो उसमें आपका जो चाहिए तर टपिक होगा मेरे को मेरा comment box में मेरे को comment करके बता सकते हैं और I hope मैं जो explain किया आप लोग इसको आच्छे से समझ पा रहे होंगे मेरा वीडियो आप लोग का अच्छा लग रहा होगा अगर मेरा वीडियो आप लोग का अच्छा लगता है तो ज़रूर मैं यह request करूंगा कि जो है मेरा वीडियो को subscribe कर दीजिए like कर दीजिए कम से कम एक बार शेयर कर दीजिए इसके साथ साथ जो bell icon आपको दिखता है उस bell icon को अगर प्रेस कर देंगे मैं कोई भी वीडियो जो बनाऊंगा सबसे पहले उसका notification आपके पास चला जाएगा तो इसके साथ मैं मेरा वीडियो को यहीं पर खतम करता हूं again सारे friends का सुबकम नहीं करता हूं मेरा जो next वीडियो जो है आपका request मैं उमीद करता हूं कि आप लोग का request के best पर होना चाहिए ताकि मेरे को अच्छा लगेगा अगर आप लोग का request मेरे पास आएगा तो मेरे को अच्छा भी लगेगा और मैं inspire भी हूँगा तो इसके साथ मेरा टप्टिक को मैं एहीं close करता हूं जय हिन जय भारत